हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ओनलाइन क्लासेज 2.0 में दोस्तों कल किसी कारणवश 20 अपरल की करंट अफियर्ज नहीं ला पाए थे इसलिए आज 20 और 21 की सपरल 2022 की मोस्ट इंपोटेंट करंट अफियर्ज लाए हैं अगर आप हमारे चैनल पर नए हूँ तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी ही वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं Q1. हाल ही में खबरों में रही सामिया सुलूहु हसन किस देश की पहली महिला राष्ट्र पती हैं आंसर तंजानिया Q2. विश्व बैंक के अनुसार देनेक व्यए सीमा क्या है जिसके नीचे एक व्यक्ति को अत्यदिक गरीबी एक्स्ट्रीम पॉवर्टी में वर्गी कृत किया गया है आंसर एक दशमलव नौ शून्य डॉलर Q3. कौनसा केंद्रिय मंत्राले एक लाख से अधिक आयुष्मान भारत स्वास्थय और कल्यान केंद्रों पर ब्लॉक्स तरिय स्वास्थय मेलों का आयोजन कर रहा है आंसर स्वास्थय मंत्राले Q4. कौनसा देश अंतर राष्ट्रिय जल सप्ता जल सम्मेलन International Water Week Water Convention 2022 का मेजबान है आंसर सिंगापो Q5. हाल ही में विश्व विरासत दिवस कब मनाया गया है आंसर 18 अप्रेल Q6. वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के अनुसार भारत में गरीबी में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है आंसर 12.3 प्रतिशत Q7. माइग्रेशन ट्राकिंग सिस्टम आप विक्सित करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है आंसर महराष्ट्रा Q8. पूर्बोत्तर का सबसे उचा राष्ट्रिय ध्वज कहां फेहराया जाएगा Q9. मंजू सिंग का निधन हुआ है वे कौन थी Q10. पीएम मोधी ने WHO Global Center for Traditional Medicine की आधारशिला कहां रखी है Q11. किस देश ने भारत से कृशी आयत को निलंबित किया है Q12. भारतिय विज्यापन मानक परिशद की नई CEO कौन बनी Q13. विश्वावाज दिवस कब मनाया गया है Q14. नव वर्श उत्सव पोईला बैशाख कहां मनाया गया है Q15. एक हत्तर वी सीनियर राष्ट्रिय बास्केट बॉल चेंपियनशिप किसने जीती है Q16. किस बैंक ने 12 अप्रेल को अपना 128 स्थापना दिवस मनाया है Q17. हुनर हाट का 40 संसकरन कहां शुरू हुआ है Q18. मैलकम आदिसेशिया पुरसकार 2022 से किसे सम्मानत किया गया है Q19. किस देश ने आयरन बीम का सफलता पूर्वक परीक्षन किया है Q20. हाल ही में खबरों में रहे पूर्वी तिमोर, इस्ट तिमोर को सयुक्त राष्ट्र ने किस वर्ष मान्यता दी थी Q20. आंसर. 2002. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेर कर दीजी, और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूली, थांक यू.